हेलो एवरिवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने दैनिक स्टड्डी पाइंट यूट्व चैनल में और देखिए आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हैं और इस वीडियो में जो टोपिक रहेगा वो है हर्याना की वेशबूसा ठीक है देखिए इससे पहले जो एकजाम हुए थे उनमें ना हर्याना की वेशबूसा से लेकर एक दो कोस्चन पूछे गए थे और वो सभी पेपर में आये थे एक कोस्चन तो जरूर आया था तो मुझे लगा कि ये टोपिक इंपोर्टेंट है इसलिए मैं इस टोपिक को लेकर आयी हूँ और देखिए सभी के पास एक जैसी बूप नहीं होती इसलिए मैं सेधे बूप से कराती हूँ ठीक है और देखिए इससे पहले जो पेपर हुए है उनकी वीडियो बना रखी है हमने और ऑफीसियल की के साथ भी बना रखी है पैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन का बटन भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डाले तो उसका नोटिफिकेशन सब से पहले आप भी के पास आए तो चलिए सुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और देखते हैं हर्याना की कौन-कौन सी वेस्भ दूसा और इसमें है कुर्टा और कमीज तो कुर्टे को स्थानी भासा में कुर्टा भी कहा जाता है और यह मुख्यत कोलर की कमीज होती है कुर्टे और कमीज को धोती या पाईजामे के साथ पहना जाता है तो देखिए जो कुर्टा है या फिर कमीज है इसे स्थानी भासा में कुड़ता कहा जाता है और ये जो कुड़ता है ये पाजा में या फिर धोती के साथ पहना जाता है इसके बाद है धोती तो देखिए जो धोती है ये पुर्सों का परिधान है और ये सफेद रंकी होती है इसके बाद है पगड़ी तो ये है कम चोड़ाई का ऐसा धारन ल खंडवा भी पगड़ी का ही एक प्रकार है तो ये भी आपको ध्यान रखना है और जो राजबूती ढंग से बनी पगड़ी होती है उसे पाग कहा जाता है तो ये भी आपको ध्यान रखना है इसके बाद है गुली बंद तो देखिए जो गुली बंद है यह एक लंबा पटक को ही गुलिबंद या गुलबंद कहा जाता है तो देखिए हर्याना में जो मफलर होता है उसी को गुलिबंद या गुलबंद कहते हैं इसके बाद है कमबल या फिर उनी चादर या दूसाला तो देखिए जो कमबल है यह उनी चादर जैसे अत्यदी की मोटा वस्तर होता है औ भी आपको ध्यान रखना है इसके बाद है खेस तो देखिए खेस है इसे पुर्सों दवारा सर्दियों में ओड़ा जाता है और यह मोटी चादर वाला होता है इसके बाद है दोहर तो देखिए यह इंपोर्टेंट है जो दोहर है यह बारिक सूत की मजबूत चादर होती है जिसे दोहरे धागे से मिला कर बुना जाता है और इसे दोहर भी कहा जाता है और यह सर्दियों में ओड़ा जाता है इसके बाद है मुरेठा तो यह देखो आप यह एक पिछे एक्जाम हुआ था लोर्ड डिजिनल किलर्क का उसमें यह कोस्टियन आया था कि मुरेठा क्या है कहांपर पैना जाता है देखी जो मुरेठा है ये एक परकार की टूपई है वह Pulpats in और हर्याना में पहनी जाने वाली एक परकार की टूपई है इसके बाद है मिर्जाई तो ये है रूई भर कर बनाई गई कम्री या किणि कम्री जैकेट है जो सर्दी में तो यह बुजुर्गों दोवारा पहनी जाने वाली पगड़ी है और राज्ये में इसे सान का परतीक माना जाता है तो यह आप जहां से देखो जो खंडवा है यह सान का परतीक माना जाता है और इसे बुजुर्ग लोग पहनते हैं इसके बाद है कमरी या बुंडी यह आधी आस्तीन की कमर तक की जैकेट होती है तो देखी जो कमरी या बुंडी है यह जैकेट होती है इसके बाद है रूई की कमरी तो रूई भरकर बनाई गई कमरी जिसे मिर्जई कहते है इसके बाद है बंदर टोपी तो कान वे सीर वे गल जाता है जो अंग्रत्खा है ये दर्बारी ढ्भंका विद्हान है जिसे कमर पर पैहनते हैं कि इसके बाद है पगडियान तो तो देखी पगडियां इसे गांधी टोपी कहा जाता है देखिए इसके बाद यह पीछे थे वे थे पुरूस वेशबूसा और अब आती है इस्त्री वेशबूसा तो इसमें आता है आंगी यह सूती कपड़े से यह वस्तर कमीज या सूट के नीचे पहना जाता है तो देखिए यह एक अंदरूनी क कपड़ा है इसके बाद है ओड़ना इसे ओड़नी भी कह जाता है और यह महिलाओ दवारा सीर पर धारन किया जाने वाला वस्तर सीर ओड़ना एस सीर पर ओड़़ा जाता है इसके बाद है कैरी तो देखिं जो कैरी है यह नीले खदर या फिट डप पर लाल टीकों वाले कपड़े का घागरा इसे कैरी कहते हैं इसके बाद है कंग तो ये देखो ये इंपोर्टेंट है क्योंकि ये कई बार पूछा जा चुका है तो जो कंग है यह गहरे लाल रंग का ओढ़ना होता है और ये कंग है ये भी एक परकार की ओढ़नी ही है जो गहरे लाल रंग की होती है और ये भी सिर पर पैना जाता है इसके बाद है चूंदड़ी देखिए जो चूंदड़ी है यह लाल पल्लों और बीच में नीली रंगाई वाली पतली मलमल की ओढ़नी होती है जिसे चूंदड़ी बोलते है इसके बाद है पूछा गया था, एक question के option में था कि गुम्टी क्या है, तो यह सूती रंगी कपड़े पर रेश में बूंदियों से कढ़ी हुई ओढ़नी होती है, जिसे गुम्टी बोलते हैं, तो यह भी ओढ़नी का ही एक रूप है, यह भी सिर पर पहने जाती है, इसके बाद है छ्यामा, तो देखिए जो छ्यामा है, यह पीले पाट की आकरशक कसादी कारी से यूक्त ओढ़नी है, और यह भी सिर पर ओढ़ी जाती है, इसके बाद है डिमाच, तो देखिए जो डिमाच है, यह रेश में ओढ़नी है, जो विवा में दुल्हन को चढ़ाई जाती है, तो यह आप है फुर्पकारी तो देखिए ठर Commission पूछा जाता है जिसमें सघन कड़ाई होती है और यह मुख्श थर सोल बनाने की एक कला है को बिंग पूछाई और इसमें सघन कड़ाई होती है सिर पर ओड़ी जाती है यह भी ओड़नी का ही एक प्रकार है फुलकारी इसके बाद है चांद तारा घागरा तो देखिए जो चांद तारा घागरा है यह खदर कपड़े का बना होता है और इस पर दूज के चांद वे तारे की छपाई की जाती है तो चांद तारा यह घागरे का प्रकार है इसके बाद ह लहे यह नीले रंग का घागरा होता है जिस पर पीले वे नीले रंग के धागों की कड़ाई की जाती है तो देखिए जो लहे नामक घागरा है इस पर पीले और नीले रंग की कड़ाई की जाती है और यह इक घागरे का परकार है इसके बाद है लहरिया तो देखिए जो लहर यह बहुत है यह गहरे लाल रंका पीले धागे किया ौड़ना है इसे ओडने पर सिर्फ किनारियों पर ही कड़ाई की जाती है तो देखिए ये जो ओडनी है इसकी किनारियों पर कड़ाई की जाती है और ये लाल रंकी और पीले धागे से कड़ाई की जाती है इसमें इसे दुकानिया बोलते हैं और ये भी सिर पर ओड़ी जाती है ये भी ओड़नी का ही एक प्रकार है इसके बाद है पीलिया तो देखिए जो पीलिया है ये है लाल किनारियों के बीच पीले रंगे बड़े चापे वाला ओड़ना है ये है पुत्र के जनम पर पीहर से बेटी को भेजा जाता है जिसे ओड कर वह कुवा पूजन करती है तो देखिए जो पीलिया है ये कुवा पूजन के अवसर पर ओढ़ा जाता है और ये पूतर के जनम पर ओढ़ा जाता है और ये पीहर से बेटी को भीजा जाता है जिसे कुवा पूजन पर ये ओढ़ती है और इसे पीलिया बोलते है इसके बाद दामन तो देखिए जो दामन है यह महिलाओं दवारा पहने जाने वाला एक घागरा है जिसको दामन बोलते हैं फिर है समीज यह कमीज के नीचे पहने जाने वाला अस्तर है तो यह भी एक अंदरूनी कपड़ा है इसके बाद है जमफर सरीर के उपरी हिस्से में पहने जाने अ के सफ़ित नाषी नबस होटा है जाडे में जाड़े में फेलिवसिजी खदर का घटेला होता है इसके बाद है ओड़नियों के प्रकार देखी काफी सारी ओड़निया है इनके प्रकार अलग अलग है तो देखी जो गोटा लगी ओड़नी होती है उसको ओड़ना बोलते है पीले पाट का जो ओड़ना होता है उसको छ्यामा बोलते है लाल किनारियों और बीच में नीली रंग वाली जो ओड़नी होती है उसको चूंदरी बोलते है ट्रेस में ओड़ना जो विवा में चड़ाया जाता है उसको डिमाच बोलते है इसके बाद है फुलकारी तो देखिए जो कंग पर ओन के डिबी निमा फुलकारी के ओडने होते हैं उसको फुलकारी बोलते हैं इसके बाद है कंग तो देखिए ये important है पके लाल रंग का ओडना तो ये आपको ध्यान रखना है ये पुछा जाए पके लाल रंग का ओडना क्या कहलाता है जुपानिया बोलते हैं बंधाई पदति की रंगाई से तैयार किया गया ओड़ना ये लहरिया केलाता है और यह पीले या पीले पलों की रंगाई का ओऑना ये भी आपको दिया रखना है जिसको मोडिया बोलते है Beenarde के बाद है गिंद्धिप पलों की रंगाई वाला ओड़ रंगीन कपड़े पर रेश मी बूंदियों वाली ओड़नी होती है इस पर और ये गुम्टी कलाती है तो ये वी चुन्धडी का ही एक प्रकार है इसके बाद है बोल तो देखिए जो बोल है ये सूती कपड़ों पर रेश मी पट्टीदार कड़ाई का ओड़ना होता है तो द बूंदियों वाली ओड़नी होती है ठीक है तो ये दोनों अलग लग है इसके बाद है घागरे या फिर लैंगे के परकार तो देखिए जो घागरे है काले या लाल रंग का घागरा इसको दामन बोलते है काला या फिर लाल रंग का जो घागरा होता है उसे दामन कहते है इ इसको खारा बोलते हैं, इसके बाद है लोह, नीले कपड़े पर पीले पाट की कड़ाई वाला घागरा, देखें ये नीले कपड़े पर और पीले पाट की कड़ाई की जाती है, इस घागरा पर जो की लोह कहलाता है, इसके बाद है गुलडा, गुलडा की लह, तो देखो जो गुलडा की लहे है ये बंधाई पदती से बना घागरा खदर का होता है जिसको लहे बोलते है इसके बाद है कैरी तो ये नीले खदर पर लाल टिकों वाली कपड़े का घागरा होता है जिसको कैरी बोलते है इसके बाद है चांद तारा तो देखिए जो चांद तारा है ये खदर पर चांद वे तारे की चपाई वाला घागरा होता है और इसको चांद तारा बोलते है इसके बाद है लहरिया घागरा तो ये लहरदार धारियों वाला घागरा होता है जिसको लहरिया घागरा बोलते है ठीक है और देखिए इसके आता है बच्चों की वेशबूसा तो जो बच्चों की वेशबूसा है इसमें एक है जुगला जिसे जग्गा भी बोलते हैं ये छोटे बच्चे पहनते हैं तो ये आपको ध्यान रखना है जो जुगला होता है इसे छोटे बच्चे पहनते हैं और इसके बाद है फरगल यह वस्तर बच्चों को मुख्य रूप से सर्दी के मौसम में पहनाई जाने वाली टोपी होती है जिसके रंग भी रंगी जोलर बच्चों की कमर तक लटकती रहती है तो देखे जो फरगल है ये सीर पर पहनने वाला कपड़ा है जो जिसको बच्चे पहनते हैं सरदी के मौसम में और इसकी जो रंग भी रंगी जालर होती है ये कमर तक लटकती रहती है तो ये आपको ध्यानतना है इसके बाद जुगला ये है वस्तर मुखे रूप से चोटे बच्चे को पनाय जाता है इसे जगला भी कहते है ये है पीलिये में दी जाती है तो देखिए जो जुगला है इसे चोटे बच्चे पहनते है और ये पीलिये में दिया जाता है ठीक है तो देखिए फ्रेंट्स ये थी आज की आपारी वीडियो इसमें हमने जो हर्याना की वेस भूसा है उसको करवाया है ये वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो इसे लाइक करना, सेर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकोन का विटिन भी दबा लेना, थेंक्यू